सीरीज की शुरुआत वीडियो गेम के फाइटिंग सीन से होती है। ये गेम लूजिंग रन कर रहा है। वो गेमिंग ब्रॉडकास्टर है। उसकी स्किल्स की हर कोई तारीफ करता है। गेम खेलने के साथ साथ वो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट है। इसके बाद सीन एनुअल सिकेडा अवार्ड की तरफ शिफ्ट होता है, जहां best female of the year award की अनाउंसमेंट होती है, जिसे चैन विन कर लेती है। चैन बाय प्रोफेशन एक सिंगर है, जो हर साल इंडस्ट्री को सुपर हिट सॉन्ग्स और एल्बम्स देती है। अवार्ड लेने के बाद जब वो स्पीच करने लगती है तो उसी वक्त सबके मोबाइल्स पे नोटिफिकेशन आने लगता है। असल में चैन के बॉयफ्रेंड का किसी और के साथ अफेयर चल रहा था और उनकी पिक्चर्स अब लीक हो गई थी। चैन की मैनेजर किंग उसे फोटोज के बारे में बताती है, क्योंकि फोटोज देखने के बाद सभी लोग चैन की तरफ देख के मुस्कुराने लगते हैं। जब सेकंड अवार्ड की अनाउंसमेंट होती है तो वो अवार्ड भी चैन विन करती है। अवार्ड लेने के बाद वो कहती है कि आज मेरी लाइफ का बहुत बड़ा दिन है। आज अवार्ड लेने के साथ साथ बहुत से लोगों के चेहरे से नकाब भी उतरे हैं। लूजिंग अपने तीनों रूममेट्स के साथ गेम का मिशन खत्म करके चैन के अवार्ड सेरेमनी देखने लगता है, क्योंकि वो उसका बहुत बड़ा फैन है। लूजिंग के दोस्त उसे चैन के बॉयफ्रेंड की पिक्चर्स दिखाते हैं, जिसे देख के वो कहता है कि बहुत अच्छा हुआ क्योंकि चैन परफेक्ट है, उसे ऐसे फेक लोगों की जरूरत नहीं है। चैन जब घर जाती है तो अपने रिलेशनशिप के बारे में पोस्ट करती है कि पहले तो हमारा ब्रेकअप भी नहीं हुआ था, लेकिन अब मैं कर रही हूँ। इसके बाद फोन स्विच ऑफ कर देती है। लूजिंग गेम खेलते समय बैकग्राउंड में चैन का डाउनविंड सॉन्ग प्ले करता है। ये सॉन्ग रिलीज होने के बाद बहुत ज्यादा पॉपुलर नहीं हुआ था, लेकिन लूजिंग की वजह से काफी वायरल हो गया है। चैन अपने नेक्स्ट सॉन्ग की कंपोजिंग कर रही होती है कि तभी उसकी असिस्टेंट कीकी उसे बताती है कि एक गेमिंग बॉय जिसकी गेमिंग आईडी हरमन के नाम से है, उसकी वजह से आपका ये सॉन्ग फेमस हो गया है। किंग कोर टेक्नोलॉजी कंपनी की तरफ से एक प्रपोजल लेके आती है, जो इसे अपना गेमिंग एम्बेसडर बनाना चाहते हैं। उस कंपनी का मोटिव था कि वो लोगों में अच्छी गेम्स को लेके अवेयरनेस पैदा करें ताकि लोग अपना एक्स्ट्रा टाइम गेमिंग में सर्व करें। लेकिन चैन कहती है मुझे तो गेम खेलनी नहीं आती। किंग के कहने पे इस मामले में वो अपने फ्रेंड बिनियो की हेल्प लेती है। बिनियो बाय प्रोफेशन एक्टर है, लेकिन गेम खेलने में भी काफी महारत रखता है। वो गेम स्टार्ट करते हैं, लेकिन चैन इतना बुरा खेलती है कि वो बोर हो जाता है और गेम से क्विट कर देता है। लूजिंग के रूममेट्स कहते हैं कि we chat पे लड़कियां तुम्हारा नंबर मांग रही हैं, लेकिन वो मना कर देता है। उनमें से एक कहता है कि क्यों ना तुम अपना नाम चेंज कर लो, तो वो जल्दी से मोबाइल पकड़कर हरमन की जगह हैप्पी बूट लिखकर लिख देता है और बाय मिस्टेकन ये नाम एक महीने से पहले चेंज भी नहीं हो सकता। बिन्यू चैन से कहता है कि मैं शूटिंग के लिए जा रहा हूँ, लेकिन मैंने अपने एक दोस्त से बात कर ली है, तो मेरे वापस आने तक वो तुम्हें गेम सिखाएगा। तभी लूजिंग बिन्यू से मिलने आता है और वो उसे कहता है कि क्या कुछ टाइम के लिए तुम मेरी दोस्त को ब्यूटीफुल सोल गेम खेलना सिखाओगे, जिसकी वो हामी भर लेता है, लेकिन वो उसे चैन का नाम नहीं बताता। उसके जाने के बाद बिन्यू चैन को लिंक देता है कि इसे we chat पे ऐड कर लो। शाम में जब वो खेलने लगते हैं तो लूजिंग के रूममेट उसे मना करते हैं कि ऐसा नहीं करो, कहीं ऐसा ना हो कि वो लड़की तुम्हारा डेटा ले उड़े। गेम जब शुरू होने वाली होती है तो चैन गेम पे वॉइस चेंजर लगा लेती है, जिसके बाद उसकी आवाज बिल्कुल बच्चों जैसी लगती है। गेम स्टार्ट होती है तो वो दोनों एक बिल्डिंग में जंप करते हैं। वहाँ वो रोबोट्स के साथ फाइट करते हैं। चैन लेवल हार जाती है, लेकिन लू जिंग कहता है कि कोई बात नहीं, तुम बस मेरे पीछे रहो। वो गेम दोबारा शुरू करते हैं। इस बार उन्हें रोबोट से बचने के लिए बिल्डिंग से नीचे जंप करना होता है तो लू जिंग उसे पकड़ के नीचे जंप करता है और दोनों ओक गाड़ी पे आ गिरते हैं जिसपे बहुत से बलून्स लगे हुए थे और एक रोमांटिक सा सीन क्रिएट हो जाता है। लू जिंग रोबोट से फाइट करता है और फाइनली वो दोनों ये लेवल जीत जाते हैं। अगली सुबह दोनों अपने स्केड्यूल के मुताबिक काम शुरू कर देते हैं, यानी लू जिंग यूनिवर्सिटी जाता है और चैन टाइम म्यूजिक कंपनी जाती है, क्योंकि उसे अपनी एल्बम के लिए न्यू सॉन्ग की तलाश थी जो उसे बहुत कोशिश के बाद भी नहीं मिला था। लू जिंग का दोस्त उसे बताता है कि मैंने बिग डेटा कॉन्टेस्ट के लिए साइन अप किया है और उसमें मैंने तुम्हारा नाम भी लिखवा दिया है। घर आकर चैन म्यूजिक कंपोज कर रही होती है, लेकिन बहुत कोशिश के बाद भी वैसा सॉन्ग नहीं बना पाती जैसा उसने सोचा था। फिर वो बोर होके गेम खेलने लगती है, लेकिन उसमें भी पाँच मिनट में वो डेड हो जाती है, मतलब हार जाती है। तभी वो लूजिंग को मैसेज करती है कि मेरे सिवा कोई भी अच्छी गेम खेल सकता है, लेकिन मैं पाँच मिनट से ज्यादा गेम में टिक नहीं पाती। लूजिंग बिजी था, इसीलिए वो कहता है कि मैं तुम्हें पाँच मिनट में ज्वाइन करता हूँ। इस बार जब वो दोनों गेम में एंटर होते हैं तो लूजिंग गलती से कोई और मोड लगा देता है, जिससे गेम में दो और लोग भी उनके पार्टनर्स बन जाते हैं। वो दोनों उसे देखते ही हार्मोन हार्मोन कहने लगते हैं और सेल्फीज क्लिक करने लगते हैं। चैन कहती है क्या तुम हार्मोन हो, क्योंकि जब उन्होंने गेम स्टार्ट की थी तो उस वक्त उसकी आईडी का नाम तो हैप्पी बूट लेकर था, इसीलिए उसे नहीं पता था। चैन कहती है अच्छा तो तुम हो जिसने चैन का सॉन्ग अपनी गेम में प्ले किया था, तो वो हाँ बोलता है। फिर वो बातों बातों में पूछती है कि क्या तुम चैन के फैन हो, जिसके जवाब में वो हाँ बोलता है। चैन मन ही मन में ये सुन के बहुत खुश होती है। मिशन स्टार्ट होता है तो इस बार उन्हें ईविल रोबोट्स को खत्म करके एक एनर्जी स्टोन लेना था, इसीलिए वो चारों पेयर बन के अलग अलग डायरेक्शन में चलते जाते हैं। मिशन कंप्लीट करने के बाद इन दोनों के सामने ब्लू कलर का बॉक्स आता है और दोनों यूनिवर्स में टेलीपोर्ट हो जाते हैं। वो कुछ टाइम वहाँ खूबसूरती को एंजॉय करते हैं और इसके बाद सीन रियल लाइफ में शिफ्ट होता है। चैन मिशन कंप्लीट होने की वजह से बहुत खुश थी। लूजिंग हर वीकेंड अपने ग्रैंड पेरेंट्स से मिलने आता है। वो लोग खाना खाने रेस्टोरेंट जाते हैं। चैन भी अपने फ्रेंड जिया के साथ वहाँ आती है। जिया एक्टर है और मन ही मन में उसे पसंद करता है। चैन और लूजिंग की हल्की सी टक्कर होती है, लेकिन चैन उसकी तरफ नहीं देखती। कुछ टाइम बाद चैन का एक इयररिंग बाथरूम जाते समय गिर जाता है, जिसे लूजिन उठा लेता है। रेस्टोरेंट से जाते समय चैन को अपनी इयरिंग का ख्याल आता है तो जिया कहता है कि वो तलाश करके आता है। तभी वहाँ लूजिंग आ जाता है और उसका इयरिंग देता है, लेकिन चूँकि चैन का मुंह दूसरी तरफ होता है तो जिया वो ले लेता है, लेकिन उसकी आवाज सुन के चैन कुछ टाइम सोचती रहती है कि ये आवाज उसने कहीं सुनी है। घर आके चैन लूजिंग को गेम खेलने के लिए मैसेज करती है, लेकिन वो कहता है कि मेरी लाइव स्ट्रीम है इसीलिए मैं आज नहीं आ पाऊंगा। तो वो खुद को साबित करने के लिए कि वो कुछ भी कर सकती है खुद से मिशन खेलने लगती है और एक रोबोट को मार देती है। एक्साइटमेंट में जब वो पिक्चर लेके लूजिंग को सेंड कर रही होती है तब तक दूसरा रोबोट उस पर अटैक करता है और वो फेल हो जाती है। लूजिंग जल्दी से लाइव स्ट्रीम खत्म करके गेम में आ जाता है और वो दोनों मिशन कंप्लीट कर लेते हैं। फिर लूजिन गेम ऑफ कर देता है कि मुझे सुबह यूनिवर्सिटी भी जाना है और चैन अपने गाने की प्रैक्टिस करने लगती है। अगले दिन चैन और लूजिन चैट कर रहे होते हैं तो लूजिन का फ्रेंड पूछता है कि तुम अब भी उस लड़की के साथ गेम खेलते हो तो मुझे उसकी आईडी बताओ, लेकिन वो मना कर देता है क्योंकि वो तो अब उसे पसंद करने लगा था। चैन एक इवेंट में परफॉर्म करने के लिए शंघाई जाती है। वो कीकी से रिहर्सल की स्क्रिप्ट देने को कहती है। उसमें जो सॉन्ग था वो चैन को पसंद नहीं था तो इसीलिए वो किंग से कहती है कि मुझे सॉन्ग चेंज करना है, लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था कि कौन सा फाइनल करे। फिर कुछ टाइम सोचने के बाद वो लूजिन को मैसेज करती है कि तुम्हें चैन का कौन सा सॉन्ग ज्यादा पसंद है। वो कहता है जो लेटेस्ट आया है। फिर वो उस सॉन्ग का न्यू वर्जन इंट्रोड्यूस करवाने के लिए उसे कंपोज करने लगती है। उसके रिहर्सल की वीडियो जब अपलोड होती है तो लोग उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते, बल्कि बहुत नेगेटिव कमेंट्स करते हैं, जिन्हें देख के वो सैड हो जाती है। जिया उसे कहता है कि इवेंट में तुम इसी सॉन्ग का ओल्ड वर्जन गाना, वो ऐसा ही करती है, लेकिन अंदर से दुखी होती है क्योंकि न्यू वर्जन बनाने में उसने बहुत मेहनत की थी। लूजिंग और उसके दोस्त क्रे फिश खाने रेस्टोरेंट जाते हैं। शंघाई से वापस आते ही चैन उसे गेम के लिए मैसेज करती है तो वो कुछ टाइम वेट करने को कहता है। फिर वो डिनर दरमियान में छोड़ के ही घर आ जाता है और दोनों गेम खेलने लगते हैं, लेकिन आज वो मिशन खत्म नहीं कर पाते और हार जाते हैं। तो चैन कहती है लगता है आज तुम्हारा माइंड किसी और तरफ है। तभी लूजिन कहता है हाँ शायद आज मैंने क्रेफिश ज्यादा खा ली है। वो बातों बातों में उसे ट्रीट की ऑफर करता है कि तुम कब फ्री हो, मैं तुम्हें ट्रीट दूंगा, लेकिन वो बात को घुमा के गुड नाइट बोल के चली जाती है। चैन इस साल कोई भी नया सॉन्ग नहीं बना पाई थी, इसीलिए वो बहुत सैड होती है। तो किंग और कीकी कहते हैं कि शायद तुम्हें कुछ दिन वेकेशन पे जाना चाहिए, तो वो गुआंगझू जाने का डिसाइड करती है ताकि उधर चैन की बर्थडे भी सेलिब्रेट कर सके। दूसरी तरफ लूजिन का दोस्त उसे बताता है कि हमें कंपटीशन के लिए गुआंगझू जाना है, तो वो दोनों भी पैकिंग करने लगते हैं। बाय चांस दोनों की फ्लाइट भी एक ही दिन होती है। प्लेन में बैठ के लूजिंग चैन को मैसेज करता है कि दिन में वो गेम नहीं खेल पाएगा, लेकिन रात में हम एक मिशन जरूर कंप्लीट करेंगे। फिर वो हेडफोन्स लेने एक पोर्शन से दूसरे पोर्शन में अपने दोस्त के पास जाता है। वहाँ वो एक लड़की को नीचे गिरी शॉल उठा के देता है। जब वो उसकी तरफ देखता है तो वो चैन होती है, जिसे वो देखता ही रह जाता है। लेकिन फिर उसी समय उसका दोस्त बुला लेता है। तभी चैन मोबाइल निकाल के मैसेज चेक करती है और रिप्लाई करती है कि don't worry, मैं भी अभी बिजनेस क्लास में सफर कर रही हूँ, मैं भी रात को ही फ्री होंगी। ये मैसेज देख के लूजिंग को शक होने लगता है। वो बात करने लगते हैं तो बार बार चैन के सेल का नोटिफिकेशन बजने से उसकी क्यूरियोसिटी बढ़ने लगती है। फिर जब वो कंफर्म करने के लिए मैसेज करता है तो तब तक वो बाय बोल के ऑफलाइन हो जाती है। लूजिन अपने फ्रेंड के साथ घूम रहा होता है तो उसे एक टेडी पसंद आता है। वो सोचता है कि ये चैन को बहुत पसंद आएगा और ऐसा ही होता है। वो जब उसकी पिक्चर लेके सेंड करता है तो चैन उसे अपने सेल का वॉलपेपर लगा लेती है। एग्जाम की टाइमिंग कंफर्म करने के लिए दोनों एक साइट पे जाते हैं। उसी साइट पे चैन भी आई होती है अपनी बर्थडे पार्टी के लिए लोकेशन देखने। रात में गेम खेलने के लिए चैन साइबर कैफे आती है। तभी लूजिंग भी उसी कैफे में आता है। चैन से कंप्यूटर ऑन नहीं हो रहा था तो वो उसकी हेल्प करता है, लेकिन चूँकि उसने मास्क पहना था तो इसीलिए वो उसे पहचान नहीं पाता। दोनों गेम खेलते हैं और लेवल जीत जाते हैं। तभी कैफे में शोर होने लगता है तो उनके हेडफोन्स में सेम आवाज गूंजने लगती है, जिससे उन्हें अंदाजा हो जाता है कि वो दोनों एक ही जगह पे हैं। लूजिंग उसे तलाश करने लगता है, लेकिन चैन वहाँ से भागने में कामयाब हो जाती है। होटल रूम में पहुँच के वो लूजिंग को मैसेज करती है कि सुना है कि गोंगजू में चैन की बर्थडे पार्टी होने वाली है, तुम भी तो वहाँ हो, तो क्या तुम जाओगे? लेकिन वो मैसेज का कोई जवाब नहीं देता। लूजिन और उसका फ्रेंड कंपटीशन के लिए जाते हैं। वहीं चैन की पार्टी भी चल रही थी। लूजिंग और उसके दोस्त को प्रेजेंटेशन देने में देर हो जाती है। जैसे ही वो प्रेजेंटेशन खत्म करते हैं तो वो चैन की पार्टी अटेंड करने के लिए दौड़ते हैं। तब तक चैन का हॉल फुल हो जाने के कारण दरवाजा बंद हो जाता है, लेकिन वो गार्ड्स के साथ बहस करके अंदर चले जाते हैं। मगर तब तक चैन की परफॉर्मेंस खत्म हो गई थी। होस्ट कह रहा था कि पब्लिक में से अगर कोई चैन से सवाल करना चाहे तो कर सकता है। तो लूजिंग हैंड रेज करता है और पूछता है कि आप किस गेमर की लाइव स्ट्रीमिंग देखना पसंद करती हैं? तो वो बोल देती है कि हरमोन की। लेकिन वो फिर से सोचने लगती है कि ये आवाज तो मैंने कहीं सुनी है, कहीं ये हरमोन की तो नहीं। रात में गेम खेलने के लिए वो फिर से साइबर कैफे में बैठा वेट कर रहा होता है, लेकिन चैन जिया के साथ डिनर करने गई होती है और डिनर के बाद दोनों घर आके गेम खेलने लगते हैं। चैन बेचैन थी कि लूजिंग उसका वेट कर रहा होगा, लेकिन वो क्या कर सकती थी। उसे गेम प्ले करता हुआ लूजिंग देख लेता है क्योंकि चैन अपनी उसी आईडी से ही खेल रही थी। ये देख के लूजिंग को बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है कि अब मैं भी इसके साथ गेम नहीं खेलूंगा। आखिर जिया के जाने के बाद वो लूजिंग को गेम के लिए मैसेज करती है और वो ऑनलाइन आ जाता है। चैन जल्दी में वॉइस चेंजर लगाना भूल जाती है और उसकी रियल आवाज लूजिंग सुन लेता है और उसका शक यकीन में बदलने लगता है। लेकिन तब तक कीकी आके गलती से लैपटॉप बंद कर देती है। लूजिंग कंपटीशन जीत जाता है और वो वापस आ जाते हैं। दूसरी तरफ चैन भी फ्री होके वापस आ जाती है। लूजिंग अपने दोस्त से पूछता है कि हमारी यूनिवर्सिटी का एनुअल फंक्शन कब है। असल में चैन भी इसी यूनिवर्सिटी की ग्रेजुएट थी, तो एनुअल फंक्शन पे परफॉर्मेंस के लिए उसे इनवाइट किया जाना था। लूजिंग का दोस्त कहता है कि सैटरडे को फंक्शन है। फिर वो पूछता है कि परफॉर्मेंस के बाद चैन को बुके कौन देगा, तो वो कहता है कि कीकी और फेमिंग ने टू स्टूडेंट्स देंगे, जबकि पहला फेमिंग की जगह लूजिंग का नाम था, लेकिन इसने मना कर दिया था। मगर अब वो कहता है कि वो किसी तरह फेमिंग को मना लेगा उसकी जगह आने के लिए। लूजिंग बहाने से चैन को मैसेज करता है कि चैन हमारी यूनिवर्सिटी आ रही है, क्या तुम उसकी परफॉर्मेंस देखने आओगे? तो वो मन में मुस्कुराते हुए कहती है पागल मैं ही तो चैन हूँ, और उसे बोल देती है कि हाँ मैं आऊंगी। लूजिंग भी फेमिंग को उसकी जगह बुके देने के लिए मना लेता है। एनिवर्सरी वाले दिन चैन सोच रही होती है कि फाइनली आज वो अपने गेमिंग पार्टनर को देखेगी, पता नहीं वो कैसा होगा। जैसे ही वो यूनिवर्सिटी पहुंचती है तो उसके इर्द गिर्द फैंस का रश लग जाता है। फिर वो इवेंट हॉल में आती है और लूजिंग को मैसेज करती है कि तुम कहाँ हो। लूजिंग ये कंफर्म करने के लिए कि वो लड़की चैन ही है उसे कहता है कि मैं एंट्रेंस काउंटर पे हूँ। वो दौड़ती हुई कीकी के साथ बाहर जाती है, लेकिन वहाँ कोई नहीं होता, बल्कि एक फैन उसकी तरफ देख के मुस्कुराता है और ऑटोग्राफ लेने लगता है। परफॉर्मेंस के बाद जब बुके देने का टाइम होता है तो बुके तैयार न होने की वजह से वो उसे टेडी देता है। चैन जैसे ही उसे देखती है तो देखती रह जाती है। उसे याद आने लगता है कि उसने कब कब इसे देखा है। असल में जब उसने बात की थी तो उसकी आवाज हरमोन से मिल रही थी, तो वो सोचने लगती है कि क्या यही लूजिंग है। लूजिंग और चैन गेम में एक रोमांटिक सी जगह पे बैठे होते हैं कि तभी बिन्यू गेम में एंट्री मार देता है और वो दोनों जल्दी से लॉग आउट हो जाते हैं। बिन्यू लूजिंग से इंक्वायरी शुरू कर देता है कि तुम दोनों का चक्कर चल रहा है, लेकिन वो कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है, मैं बस उसे गेम सिखाता हूँ। फिर वो यही सेम सवाल चैन से करता है। वो भी कहती है कि ऐसी कोई बात नहीं है। तो वो उसे बताता है कि लूजिंग मेरा पड़ोसी है, वो वीकेंड पे अपने ग्रैंड पेरेंट्स से मिलने अपार्टमेंट में आता है। किंग चैन को बताती है कि नेक्स्ट वीकेंड कोर टेक्नोलॉजी के साथ तुम्हारी लाइव स्ट्रीमिंग शुरू होने वाली है। तो वो कहती है कि अभी मैं गेमिंग में इतनी अच्छी नहीं हूँ। किंग कहती है कि क्यों ना तुम अपने उसी पार्टनर के साथ खेलो जो तुम्हें सिखाता है। फिर वो लूजिंग को मैसेज करती है कि चैन की गेम में हेल्प करो, लेकिन वो कहता है कि वो किसी से पूछ के बताएगा।
असल में चैन ने अभी लू जिंग के सामने कन्फेस नहीं किया था कि वही उसकी गेमिंग पार्टनर है, तो वो उसे मैसेज करके कहता है कि मुझे चैन की मैनेजर से कॉल आई है कि मैं उसकी लाइव स्ट्रीमिंग में हेल्प करूं, लेकिन मैंने उसे मना कर दिया है क्योंकि मैं तो तुम्हारे साथ खेलता हूँ। लूजिंग सोचता है कि वो अभी बोलेगी कि मैं चैन हूँ, लेकिन वो फिर बात को घुमा जाती है। लूजिंग चैन के साथ गेम खेलने के लिए हाँ बोल देता है। चैन ये छुपाने के लिए वो उसकी गेमिंग पार्टनर नहीं है, स्ट्रीमिंग के टाइम पे न्यू आईडी से खेलती है और वो दोनों मिशन कंप्लीट करके लेवल जीत जाते हैं। घर आके लूजिंग चैन को गेम के लिए ऑनलाइन आने को कहता है। आखिर गेम में चैन कन्फेस कर लेती है कि वो ही उसकी गेमिंग पार्टनर है। रियल लाइफ में दोनों घूमने जाते हैं तो मजे से आइस स्केटिंग करते हैं, जिसका रिजल्ट ये होता है कि वापसी में लूजिंग को फ्लू हो जाता है और वो उसका ख्याल रखने के लिए कुछ टाइम उसके घर रुक जाती है। चैन रिकॉर्डिंग के लिए जाने लगती है तो लूजिंग भी उसी जगह आ जाता है और दूर बैठा उसे देखने लगता है। हिचकिचाते हुए वो किसी तरह रिकॉर्डिंग खत्म करती है, लेकिन गाते समय उसकी आवाज खराब हो रही थी। रिकॉर्डिंग के बाद वो कीकी के साथ डॉक्टर के पास जाती है, जो उसे कहती है कि उसके गले में कुछ इश्यू है, यानी उसके वोकल कॉर्ड्स खराब हो गए हैं, जिस कारण उसकी सर्जरी करनी पड़ेगी, लेकिन गारंटी नहीं है कि उसकी आवाज मुकम्मल ठीक हो पाएगी या नहीं। चैन घर आकर बहुत रोती है। लूजिंग उसे मैसेज करता है लेकिन वो कोई रिप्लाई नहीं देती। वो बेचारा रात भर रिप्लाई के इंतजार में जागता रहता है। सुबह चैन अपने मॉम डैड जो कि अब्रॉड में रहते हैं उन्हें कॉल करती है कि क्या आप मेरे फेयरवेल कॉन्सर्ट में आएंगे, लेकिन वो उसकी बात को सीरियस नहीं लेते और वो गुस्से में फोन बंद कर देती हैं। फिर वो बिन्यू को कॉल करती है, वो भी आने से मना कर देता है। उसके बाद वो लूजिंग को कॉल करती है, जो कॉल उठाते ही शिकवे शुरू कर देता है। फिर वो उसे कहती है कि क्या तुम मेरे फेयरवेल कॉन्सर्ट में आओगे, तो वो कहता है हाँ, और उसी समय घर से निकल पड़ता है। और इसी के साथ Love Scenery का फर्स्ट पार्ट एंड हो जाता है। अब सवाल ये है, क्या ऑपरेशन के बाद चैन गाने के काबिल हो पाएगी या नहीं, और इन दोनों की लव स्टोरी का क्या एंड होगा, ये जानने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। सो तब तक के लिए good luck and thank you for watching.